हेलो नमस्कार साथियों, welcome to royal study. दोस्तों SSC GD Constable 2024 की स्पेशल एग्जाम, जैसा कि आप सभी को पता ही है, आज 20 फरवरी फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्जाम पेपर आपका छूट चुका है और हम फाइनली एनालिसिस आपके लिए लेकर आ चुके हैं। इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आपके पूछे गए हैं, सारे क्वेश्चंस हमें मिल चुके हैं, सारे क्वेश्चंस के आंसर और विद डिटेल हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं, ताकि आगे जिन लोगों का एग्जाम है उनको काफी ज्यादा यहां से हेल्प मिल पाए। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करें और लाइक भी कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि आगे आने वाले जितने भी दिन एग्जाम चलेगी सबसे ज्यादा वैल्यूएबल कंटेंट और आपको सबसे ज्यादा क्वेश्चंस इसी चैनल पर अब डेली बेसिस पर शिफ्ट वाइज मिलने वाले हैं। सो आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करके रखिएगा, जैसे ही वीडियो आएगा तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो पीडीएफ के लिए आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगी। साथ ही टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी भी मिल जाएगी। क्लियर है? और आपका आगे आने वाले किसी भी दिन एग्जाम है, किसी भी शिफ्ट में, तो आप हमें नंबर पर अपने क्वेश्चन जरूर से सेंड करें। जितने भी क्वेश्चंस आपको याद हों वो सेंड करें, ताकि हम आपको एज it is और एक्यूरेट एनालिसिस दे पाएं, वो भी सबसे पहले। तो ये नंबर आप जरूर से नोट डाउन करके रख लीजिएगा। गाइस जीके, जीएस और करंट अफेयर से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद में बाकी हम हिंदी, मैथ्स और रीजनिंग की तरफ आगे बढ़ते चलेंगे। सभी चारों सब्जेक्ट को हम कवर बेसिकली करवाएंगे। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि गाइस अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस करना चाहते हैं SSC GD की, तो हमारी एक स्पेशल टेस्ट सीरीज भी है जो कि हमने काफी कम प्राइस के लिए आपके लिए रखी है प्रैक्टिस के लिए। तो अगर आप चाहते हैं कि आप अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, वहां पर जाकर आप डेमो चेकआउट कर सकते हैं और आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं एग्जाम से पहले, क्योंकि आपका जो पेपर है काफी ईजी आ रहा है, उसके लिए आपको प्रैक्टिस की जरूरत है, तो प्रैक्टिस आप अच्छे से कर लीजिएगा। वैल्यूएबल फीस है, कोई ज्यादा फीस नहीं है, बिल्कुल कम प्राइस में आप ले सकते हैं, है ना। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हमारे पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर आपके लिए निकल कर आ रहा है, पंडित बिरजू महाराज किस घराने से संबंधित हैं? काफी इजी क्वेश्चन है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, हम आपको बार बार बताते थे कि क्वेश्चन आपका बनेगा। पंडित बिरजू महाराज वाला क्वेश्चन आपका फाइनली बन चुका है, आप सभी को पता ही है। लखनऊ कालका बिंदादीन घराने से इनका संबंध है पंडित बिरजू महाराज जी का। बिरजू महाराज कत्थक से संबंधित है, क्लियर है। और ये जो है यूपी पुलिस में भी I think आपका क्वेश्चन बना है। तो ये कत्थक के लखनऊ कालका बिंदादीन घराने से ताल्लुक रखते हैं। और पंडित बिरजू महाराज एक भारतीय नर्तक, संगीतकार, गायक, लखनऊ के कालका बिंदादीन घराने के ये प्रतिपादक थे। तो क्वेश्चन यहां से ये जो डिटेल हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं, ये ऐसा ना समझे कि हम फ्री फोकट आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं। आपके लिए ये जो मेहनत कर रहे हैं हम, यही आपके लिए एक दिन सफलता का कारण बनेगी। ये इसलिए बनेगी गाइस क्योंकि यहीं से आपके एग्जाम में अगले जो पंद्रह दिन एग्जाम चलेगी, यहीं से भर भर के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो आप बिल्कुल भी इसको नजरअंदाज ना करें, अच्छे से पूरा एनालिसिस वीडियो देखिए बिना स्किप किए, काफी ज्यादा हेल्प मिलने वाली है। पंडित बिरजू महाराज एक भारतीय नर्तक है, संगीतकार, गायक, लखनऊ के कालका बिंदादीन घराने के ये प्रतिपादक थे, ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को। और वहां कथक नर्तकों के महाराजा परिवार या महाराज परिवार के वंशज थे, जिसमें उनके दो चाचा शंभू महाराज और लच्छू महाराज, उनके पिता और गुरु अचन महाराज शामिल है।
तो इनके दो चाचा शंभू महाराज, लच्छू महाराज और उनके पिता और गुरु अचन महाराज, ये जो है इसमें बेसिकली शामिल है। तो ध्यान रखिएगा इनके चाचा और इनके पिताजी का नाम, गुरु का नाम, ये हो सकता है आपसे बन जाए। बात करें लखनऊ की, तो देखिए यह जो है लखनऊ घराने से जुड़े हुए हैं और उन्होंने हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत का भी अभ्यास किया और एक गायक थे ये। बिरजू महाराज वर्ष उन्नीस सौ छियासी नाइनटीन एटी सिक्स में भारत के दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण के प्राप्तकर्ता थे। तो इनको जो पद्म विभूषण जो मिला था ये 1986 में मिला था, उन्नीस सौ छियासी में, और भारत के दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण के प्राप्तकर्ता ये बन गए थे। तो ये भी आप नोट डाउन करके रख लीजिएगा। बात करें कथक नृत्य की, क्योंकि कथक नृत्य से क्वेश्चन बनेगा आपका। आज भी नृत्य से एक से दो क्वेश्चन आपके बने हैं। देखिए कथक जो नृत्य है ये उत्तर प्रदेश का एक शास्त्रीय नृत्य है और ये शब्द जो है कथा से बना है, जिसका अर्थ होता है कहानी कहने की कला, इसको कथक कहा जाता है। कथक की जो उत्पत्ति है भारत, उत्तर भारत में हुई है और यह भरतनाट्यम नृत्य के समान माना जाता है। तो कथक नृत्य किस नृत्य के समान माना जाता है? भरतनाट्यम नृत्य के समान माना जाता है। प्राचीन भारत में कथाकार होते थे जो संगीत, मूक अभिनय, नृत्य के माध्यम से धार्मिक और पौराणिक कथाओं का पाठ करते थे। बेसिकली वहीं से आपका ये जो है कथक निकल कर आया है, तो आप सभी को डिटेल याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, विजेंद्र सिंह किस राज्य से संबंधित हैं? विजेंद्र सिंह इनका नाम है। देखिए ये विजेंद्र सिंह, विजेंद्र सिंह दोनों में इस तरह का जो है नाम इनका लिखा जाता है। कभी आपको विजेंद्र लिखेगा, कभी विजेंद्र दिखेगा। बाकी आप याद रखिएगा, देखिए यहाँ पर विजेंद्र है, यहाँ पर विजेंद्र है, तो ये आपका कुछ भी आपको बने, बट आपको ऑप्शंस देखकर और क्वेश्चंस का फॉर्मेट समझकर आसानी से पता चल जाएगा। विजेंद्र सिंह किस राज्य से संबंधित है? इनका संबंध हरियाणा से है। विजेंद्र सिंह बॉक्सिंग खेल से जुड़े हुए हैं, बॉक्सिंग के खिलाड़ी हैं। विजेंद्र सिंह बेनीवाल इनका पूरा नाम है बेनीवाल, और जिन्हें विजेंद्र सिंह के नाम से जाना जाता है। विजेंद्र सिंह का जो जन्म है ये 29 अक्टूबर उन्नीस सौ पचासी को हरियाणा के भिवानी से 5 किलोमीटर दूर कालूवास गांव के एक जाट परिवार में इनका जो जन्म है ये हुआ था। तो हरियाणा में हुआ था, ध्यान रखिएगा इतना। एक भारतीय पेशेवर मुक्केबाज और मौजूदा W B O Asia Pacific super middleweight champion और हरियाणा के भिवानी जिले के कालूवास से W B O oriental super middleweight champion ये अभी वर्तमान में है, ध्यान रखिएगा। ओलंपिक में पदक जीतने वाले पहले भारतीय मुक्केबाज है ये। तो क्वेश्चन इस तरह से बनेगा कि ओलंपिक में पदक जीतने वाले पहले भारतीय मुक्केबाज कौन है? इनका नाम है विजेंद्र सिंह। उन्होंने 2008 बीजिंग चीन जो ओलंपिक हुआ था इसमें कांस्य पदक जीता था, ध्यान रखिएगा। और राष्ट्रमंडल खेल और एफ्रो एशियाई खेल में भी इन्होंने पदक जीते थे। उनके पेशेवर करियर के दौरान कुछ उपलब्धियां हैं, जैसे कि 2009 में विश्व चैंपियनशिप कांस्य पदक जीता, 2006 में राष्ट्रमंडल रजत पदक जीता और 2010 एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक अपने नाम इन्होंने किया था। तो ये सारी इनकी उपलब्धियां हैं, देखकर आप जरूर से जाएं। अगला क्वेश्चन है गाइस, विधानसभा अध्यक्ष किसके द्वारा चुना जाता है? तो विधानसभा अध्यक्ष जो चुने जाते हैं विधानसभा के सदस्यों के द्वारा चुने जाते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 178 के तहत किसी राज्य की प्रत्येक विधानसभा अध्यक्ष के रूप में अपने सदस्यों में से एक का चयन करेगी। अनुच्छेद 178 की बात करें तो विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के बारे में यह बात करता है। अनुच्छेद एक सौ उनासी अध्यक्ष और उपसभापति के कार्य कार्यालयों का अवकाश और इस्तीफा और से पदच्युति, इसके बारे में ये बात करता है। प्रत्येक राज्य की विधानसभा यथाशक्य शीघ्र अपने दो सदस्यों को अपना अध्यक्ष और उपाध्यक्ष चुनती है और जब जब अध्यक्ष या उपाध्यक्ष का पद रिक्त होता है तब तब विधानसभा किसी अन्य सदस्य को यथास्थिति अध्यक्ष या उपाध्यक्ष चुनती है। ये आपको ध्यान रखना है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और काफी ज्यादा इजी पेपर आपका इस बार देखने को मिला है। रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है? सही जवाब रहेगा हॉकी से संबंधित इसका रंगास्वामी कप का। रंगास्वामी कप का संबंध हॉकी से है और इसे 1928 में पेश किया गया था, 1928 में। रंगास्वामी कप को मूल रूप से अंतर प्रांतीय प्रतियोगिता के रूप में जाना जाता था और यह ओलंपिक के लिए राष्ट्रीय टीम के खिलाड़ियों को, राष्ट्रीय टीम में खिलाड़ियों को लेने के लिए था। हॉकी से संबंधित कप जो है ये कौन कौन से हैं? तो Mumbai gold cup, Aga Khan cup ये हॉकी से हैं। जूडो से संबंधित कप की बात करें तो जूडो से संबंधित कप जो है जूडो महासंघ के मैच ए आई यू आदि हैं। इसके अलावा खो खो से संबंधित कप राष्ट्रीय चैंपियनशिप ए आई यू आदि हैं, तो इनको बारे में आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है गाइस, माता पिता को कितने वर्ष तक के बच्चों को अनिवार्य शिक्षा देनी चाहिए? यह क्वेश्चन इस तरह से होगा आपका कि कितने वर्ष के बच्चों को अनिवार्य शिक्षा देनी चाहिए या कितने वर्ष के लिए अनिवार्य शिक्षा जरूरी है, है ना। तो इस तरीके से क्वेश्चन का आपका फॉर्मेट था, हमें जो भी मिला है हमने आपको विद प्रूफ बताने की कोशिश करी है। अब देखिए यहाँ पर कुछ डिटेल है, जैसे कि 6 से 14 वर्ष आपका ये तो करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए 6 से 14 वर्ष की आयु के प्रत्येक बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार है। ये जो है आरटीई शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में आया था। इसके तहत ये जो अनुच्छेद है इक्कीस ए के माध्यम से छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम के अनुसार कहा गया है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम इस संशोधन को प्रभावी बनाने का कार्य करता है या प्रयास करता है और सरकारी स्कूल सभी बच्चों को मुफ्त शिक्षा प्रदान करेंगे। स्कूलों का प्रबंधन स्कूल प्रबंधन समितियों एसएमसी द्वारा किया जाएगा। तो बेसिकली सरकारी स्कूल सभी बच्चों को मुफ्त शिक्षा प्रदान करेंगे और स्कूलों का जो प्रबंधन होगा ये स्कूल प्रबंधन समिति इनके द्वारा किया जाएगा। निजी स्कूल कम से कम 25% बच्चों को अपने स्कूलों में बिना किसी शुल्क के प्रवेश देंगे। ये निजी यानी प्राइवेट स्कूल की यहाँ पर बात की जा रही है। 25% जो बच्चे होंगे वो बिना शुल्क के प्रवेश वहां पर उनको दिया जाएगा निजी स्कूलों में, प्राइवेट स्कूलों में। तो ये इस तरह की ये चीजें हैं। और ये जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम है 2009 में बेसिकली ये आया था, तो यहाँ पर इसके बारे में बेसिकली ये कहा गया है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और देखिए एक पॉइंट यहाँ पर वापस से रह चुका है, गुणवत्ता सहित प्रारंभिक शिक्षा के सभी पहलुओं की निगरानी के लिए राष्ट्रीय प्रारंभिक शिक्षा आयोग का भी गठन बेसिकली इसके अंतर्गत किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, ये अगला क्वेश्चन है, भारत रत्न से सम्मानित होने वाले पहले संगीतकार कौन है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई सारी मल्टीपल एग्जाम में ये क्वेश्चन ऑलरेडी आपका बन चुका है। भारत रत्न से सम्मानित होने वाले पहले संगीतकार कौन थे? इनका नाम है एम एस सुब्बुलक्ष्मी, आपको पता होना चाहिए। क्लियर है। प्रसिद्ध भारतीय कर्नाटक का गायिका है एम एस सुब्बुलक्ष्मी। इनको वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में भारत रत्न से सम्मानित किया गया और भारत रत्न से सम्मानित होने वाले पहले संगीतकार ये थे। इनका जो जन्म है 1916 में मदुरई तमिलनाडु में हुआ था। क्लियर है। और इनका राष्ट्रीय, उनका राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर व्यापक रूप से प्रशंसनीय रहा था। पद्म भूषण, इसके अलावा रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली संगीतकार ये हैं। देखिए भारत रत्न से सम्मानित होने वाली पहली संगीतकार थी, ये बात ठीक है। इसके अलावा पद्म पद्म भूषण और रेमन मैग्सेसे, है ना, तो ध्यान रखिएगा तीन पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली संगीतकार थी ये, एक पद्म भूषण, रेमन मैग्सेसे और भारत रत्न। तो इनको तीनों को आप लाइन से याद कर लीजिएगा। अब एम एस सुब्बुलक्ष्मी जो है इन्हें अक्सर गाने की रानी कहा जाता है, इन्हें गाने की जो रानी है इनके उपनाम से भी जाना जाता है। भारत रत्न के पहले प्राप्तकर्ता की अगर अपन बात करें, देखिए ये तो पहली संगीतकार थी प्राप्तकर्ता भारत रत्न की। अब भारत रत्न सबसे पहले किसे मिला था? तो भारत रत्न के पहले जो प्राप्तकर्ता थे इनमें राजनीतिज्ञ थे सी राजगोपालाचारी, इसके अलावा दार्शनिक थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन, वैज्ञानिक सी वी रमन, ये तीनों थे। इन तीनों को सबसे पहले भारत रत्न नवाजा गया था 1954 1954 में इनको सम्मानित इससे किया गया था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और काफी ज्यादा इजी है। योजना आयोग का नया नाम क्या है? इस तरह से क्वेश्चन होगा या फिर क्वेश्चन इस तरह से होगा कि योजना आयोग की जगह किसने ली है। आपका सही जवाब नीति आयोग हो जाएगा। क्लियर है, नीति आयोग। नीति आयोग जो है इसने योजना आयोग की जगह ली है या इसका नया नाम जो है योजना आयोग का नीति आयोग है। योजना आयोग की स्थापना हुई थी 15 मार्च को 1950 को। यूएसएसआर की तर्ज पर देश में पांच योजना बनाने के लिए एक सलाहकार संस्था के रूप में इसकी स्थापना की गई थी नीति योजना आयोग की। अब 1 जनवरी 2015 को नवगठित नीति आयोग यानी कि राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था, नीति का जो फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India, इसका फुल फॉर्म होता है। तो भारतीय राष्ट्रीय परिवर्तन संस्था है। इसके साथ नीति आयोग के साथ योजना आयोग को बदलने के लिए एक मंत्रिमंडल प्रस्ताव पारित किया गया था। नीति आयोग और योजना आयोग के बीच मुख्य अंतर योजना के दृष्टिकोण में है, यानी कि पूर्व राज्यों की अधिक भागीदारी को आमंत्रित करेगा, जबकि बाद में एक आकार सभी के लिए एक योजना के साथ शीर्ष तल उपागम बनाया गया है या अपनाया गया। देखिए नीति आयोग एक विचार मंच के रूप में कार्य करता है जो दिशात्मक और नीतिगत निवेश दोनों प्रदान करता है। भारत सरकार के लिए दीर्घकालिक राजनीतिक नीतियों और कार्यक्रमों को तैयार करते समय नीति आयोग केंद्र और राज्यों को नीतिगत मामलों पर सलाह देता है। और नीति आयोग की शासी परिषद के में इसके अध्यक्ष के रूप में प्रधानमंत्री और सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेशों यानी यूनियन टेरिटरीज के उपराज्यपाल इसमें शामिल हैं। तो ये कौन कौन इसमें शामिल है नीति आयोग के शासी परिषद में, तो ये भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही जवाब रहेगा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को। डॉक्टर रत्न भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर जो पुरस्कार है ये दिया गया है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को। भारत के पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भयमुक्त उत्तर प्रदेश बनाने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार से सम्मानित किया है। और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार मिला है। भारत रत्न भारत गणराज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है जो जाति व्यवस्था, स्थिति या लिंग के भेदभाव के बिना उच्चतम क्रम की असाधारण सेवा प्रदर्शन की मान्यता के लिए प्रदान किया जाता है। ये बेसिकली भारत रत्न की बात की जा रही है। भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर जो पुरस्कार है इसका नाम डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव रामजी अंबेडकर के नाम पर रखा गया, जो एक दलित प्रतीक और भारतीय संविधान के जनक थे। योगी आदित्यनाथ का जो ये अवार्ड है ये यूपी विधान परिषद सदस्य डॉक्टर लालजी प्रसाद निर्मल, इन्होंने लखनऊ से आकर ये जो अवार्ड है या ये जो पुरस्कार है ये ग्रहण किया है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी की स्थापना कब हुई थी? सही जवाब रहेगा 15 जून 1909 को, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी की स्थापना हुई 15 जून 1909 को। देखिए इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल इसका फुल फॉर्म होता है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का इंग्लिश में, और इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अफ्रीका के प्रतिनिधियों द्वारा 1909 में स्थापित किया गया क्रिकेट के एक अंतर्राष्ट्रीय शासी निकाय है। इसको शुरू में इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस के रूप में जाना जाता था और फिर उसके बाद में 1909 में इसका नाम ये रखा गया। उसके बाद में उन्नीस सौ पैंसठ, नाइनटीन सिक्सटी फाइव में इसका नाम बदलकर इंटरनेशनल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस कर दिया गया और उन्नीस सौ नवासी में इसका नाम बदलकर इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल कर दिया गया आईसीसी, जो कि अभी वर्तमान में है। ये जो परिषद है विभिन्न विश्व चैंपियनशिप और टूर्नामेंट आयोजित करती है। वनडे विश्व कप और टी ट्वेंटी विश्व कप विश्व भर विश्व प्रसिद्ध है। 104 सदस्य राष्ट्र है इसके। आईसीसी का जो मुख्यालय है ये दुबई में है, यूएई में। मोटो क्या है इसका? क्रिकेट फॉर गुड, और इसके अध्यक्ष है शशांक मनोहर। तो ये सारी जो डिटेल है आपको याद रखनी है इसके बारे में, आईसीसी के बारे में, क्योंकि डिटेल जो बनती है वो यहीं से आपकी डायरेक्टली इनडायरेक्टली बनती है। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा अनुच्छेद सर्वोच्च न्यायालय के रिट क्षेत्राधिकार से संबंधित है? तो सही जवाब रहेगा अनुच्छेद 32, अनुच्छेद 32 आपका करेक्ट आंसर है। संविधान के अनुच्छेद 32 के अनुसार जो एक मौलिक अधिकार है, लोगों को संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त अन्य आवश्यक अधिकारों को लागू करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय यानी कि एससी में याचिका दायर करने का अधिकार है। सर्वोच्च न्यायालय के पास किसी भी मौलिक अधिकार के पालन के लिए बाध्य करने के लिए निर्देश, फरमान या रिट जारी करने का अधिकार है। बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, निषेध, उत्प्रेषण और अधिकार प्रत्याख्या केवल कुछ रिट है जिन्हें प्रदान किया जा सकता है, और उन मामलों को छोड़कर जहां संविधान स्पष्ट रूप से अन्यथा प्रदान करता है, सर्वोच्च न्यायालय में याचिका दायर करने का अधिकार निलंबित नहीं किया जाएगा। तो ये डिटेल आप देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, सत्य शोधक समाज के संस्थापक कौन थे? सही जवाब रहेगा ज्योतिराव फुले। क्लियर है, ज्योतिराव फुले आपका करेक्ट आंसर है। सत्य शोधक समाज के संस्थापक ज्योतिराव फुले थे और सत्य शोधक समाज, सत्य शोधक समाज 24 सितंबर 1873 को मुंबई महाराष्ट्र के यानी कि महाराष्ट्र के पुणे में ज्योतिराव फुले द्वारा स्थापित इसको किया गया था। एक सामाजिक सुधार ये था। तो ध्यान रखिएगा, ये सत्य शोधक समाज के संस्थापक ज्योतिराव फुले थे। इसकी जो स्थापना की गई या इसको स्थापित किया गया 24 सितंबर 1873 को, कहां पर? पुणे में ज्योतिराव फुले द्वारा स्थापित किया गया सामाजिक सुधार समाज के रूप में। सत्य शोधक समाज जो है 24 सितंबर 1873 को ये स्थापित किया गया, ये डबल से आ चुकी है लाइन। और इसने शिक्षा मिशन की जांच की और विशेष रूप से महिलाओं, शूद्रों और दलितों पर महाराष्ट्र में ध्यान केंद्रित समूहों के लिए सामाजिक अधिकारों और राजनीतिक पहुंच में वृद्धि की। ज्योतिराव की पत्नी सावित्रीबाई समाज के महिला वर्ग की प्रमुख थी, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, ये सावित्रीबाई जो फूले हैं ये ज्योतिराव फुले की पत्नी थी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, बांस नृत्य कौन सी जनजाति करती है? इस तरीके से। अब ये देखिए यहाँ पर किस नृत्य, किस पारंपरिक नृत्य को, नृत्य रूप को बांस नृत्य कहा जाता है। एक ने ये कुछ इस तरीके से बताया प्रश्न और एक ने कुछ इस तरीके से बताया है। तो गाइस किस पारंपरिक नृत्य रूप को बांस नृत्य के नाम से जाना जाता है? चिराव जो नृत्य है इसको जाना जाता है बांस नृत्य के रूप से।
देखिए, मिजोरम में त्योहारों के दौरान किया जाने वाला चेराव एक लोक नृत्य है, जिसे लोकप्रिय रूप से बांस नृत्य कहा जाता है, क्योंकि इसे बांस का उपयोग करके किया जाता है। और यहाँ एक समूह नृत्य है जिसमें पुरुष लयबद्ध रूप से आगे बढ़ते हैं और बांस बजाते हैं, और जो क्षैतिज रूप से जमीन के पास होता है, और महिलाएं बांस की थाप के अंदर बाहर की ओर कदम रखते हुए नृत्य करती है। तो ये बेसिकली बांस नृत्य है जो कि मिजोरम में, मिजोरम राज्य से संबंधित है, इसको चेराव नृत्य भी कहा जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा और राज्यसभा में महिलाओं को कितना प्रतिशत आरक्षण प्राप्त हुआ है? तैंतीस प्रतिशत आपका करेक्ट आंसर रहेगा, एक तिहाई भी आपको हो सकता है ऑप्शन में मिला हो। तो हाल ही में लोकसभा और राज्यसभा दोनों में महिला आरक्षण विधेयक 2023 एक सौ अट्ठाईसवां संवैधानिक संशोधन विधेयक था अथवा नारी शक्ति वंदन अधिनियम पारित ये कर दिया गया। और ये जो विधेयक है लोकसभा, राज्य विधानसभाओं और दिल्ली विधानसभा महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित करता है, यानी कि तैंतीस प्रतिशत सीटें आरक्षित करता है। अगला क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को पद से कौन हटा सकता है? तो पद से कौन हटा सकता है? विशेष बहुमत द्वारा पारित संसद के प्रस्ताव से राष्ट्रपति जो है ये हटा सकते हैं उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को। कैसे हटाया जा सकता है? विशेष बहुमत द्वारा पारित संसद के प्रस्ताव से राष्ट्रपति हटा सकते हैं। उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय, ध्यान रखिएगा, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश को राष्ट्रपति द्वारा उनके पद से हटाए गए दुर्व्यवहार या अक्षमता के आधार पर ही हटाया जा सकता है। क्लियर है? ये पॉइंट आप समझिएगा, दुर्व्यवहार या अक्षमता के आधार पर ही उनको पद से हटाया जा सकता है। और इस तरह के दुर्व्यवहार या अक्षमता की जांच और सबूत के लिए शक्ति संसद में निहित है। प्रत्येक घर में न्यायाधीश को हटाने के लिए एक प्रस्ताव पारित करना होगा जो उपस्थित और मतदान के दो तिहाई सदस्यों द्वारा समर्थित है और घर की कुल सदस्यता का बहुमत पूर्ण प्लस विशेष बहुमत होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य ओडिशा राज्य से है संबंधित? तो आपका करेक्ट आंसर यहां से हो जाएगा। देखिए ओडिसी और छऊ ये दोनों जो है ओडिशा राज्य से संबंधित है, जहां तक लगता है ओडिसी ही आपका ऑप्शन में मिला होगा। ओडिशा में के विभिन्न हिस्सों में प्रसिद्ध ओडिसी और छऊ जो है दोनों ये विभिन्न लोक नृत्य शैलियों का उदय इसमें हुआ है। कई लोग संबलपुरी नृत्य की प्रशंसा करते हैं जो पश्चिमी उड़ीसा में सबसे प्रसिद्ध नृत्य माना जाता है। इसके अलावा भी कई सारे नृत्य यहाँ पर है, जैसे कि कटक, जाजपुर, जगत सिंहपुर, पुरी, खुर्दा, भद्रपुर, राजस्थान, डोगना, अंगुल सहित उड़ीसा के कुछ तटीय इलाकों में नृत्य शैली का अभ्यास किया जाता है। यानी कि ये जो नृत्य शैली है इसका अभ्यास इन इन क्षेत्रों में किया जाता है, जिसे लोधी खेला के नाम से भी जाना जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान में कौन सा अनुच्छेद चुनाव आयोग से संबंधित है? तो अनुच्छेद 324 इसका संबंध है चुनाव आयोग से। संविधान में भारतीय संविधान का भाग 15 चुनाव से संबंधित है, जो चुनाव कराने हेतु आयोग की स्थापना का आह्वान करता है। चुनाव आयोग की स्थापना कब हुई है? 25 जनवरी 1950 को। 25 जनवरी 1950 को चुनाव आयोग की स्थापना हुई है और चुनाव जो है संविधान के तहत की गई है। यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 से 329 से संबंधित है। चुनाव आयोग भारत के में संसद, राज्य विधानसभाओं, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव की पूरी प्रक्रिया को निर्देशित और नियंत्रित करता है। तो ध्यान रखिएगा, चुनाव आयोग का मुख्य काम होता है चुनाव करवाने का, इसके अलावा उसको निर्देशित करना, नियंत्रित करना, चुनाव की प्रक्रिया को पूरी करना, ये सारा काम चुनाव आयोग का होता है। अनुच्छेद 324 का संबंध जो रहेगा ये चुनाव आयोग से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना किस केंद्र शासित प्रदेश को छोड़कर की गई थी? तो इस तरीके से क्वेश्चन था ये। अब इसका एग्जैक्ट पैटर्न हमें नहीं मिल पाया कि क्या क्वेश्चंस में ये क्लियर समझ में आ रहा है कि क्वेश्चंस में ये कहना चाह रहा है कि किस एक केंद्र शासित प्रदेश को छोड़कर 2011 की जनगणना हुई थी। बट इस तरह का क्वेश्चन अगर आपको पता है तो आप कमेंट में कमेंट करके बता दीजिएगा कि एग्जैक्ट क्वेश्चंस क्या था और ऑप्शंस किस तरह से आपको मिले थे ताकि हमें और समझने में मदद मिल पाए। अगला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन इस तरह से हमें बताया कि महात्मा गांधी का चंपारण आंदोलन पूछा गया था और एक ने बताया कि चंपारण आंदोलन किसके लिए था, इस तरह से क्वेश्चन बना था। फिर जो भी हो यहाँ पर इस डिटेल में आपको पूरी डिटेल हम एक्सप्लेन कर देंगे ताकि आपका जो भी क्वेश्चन बना हो आपका क्लियर हो जाएगा। चंपारण जो सत्याग्रह है 1917 में महात्मा गांधी द्वारा तीन कटिया प्रणाली की समस्या को लेकर शुरू किया गया था, जिसमें चंपारण के जो किसान थे इनको कुल भूमि के तीन बटा बीसवें हिस्से पर नील उगाने के लिए मजबूर किया गया था। बिहार के उत्तर पश्चिमी गांव चंपारण के किसानों को उनके अस्तित्व के लिए आवश्यक खाद्य फसलों के बजाय यूरोपीय बागान मालिकों द्वारा नील उगाने के लिए मजबूर किया गया था। ना मजबूरी में इनसे जो है नील उगवाया जा रहा था, उसके विरोध में बेसिकली ये एक आंदोलन था या एक सत्याग्रह था। नील की खेती भूमि की उत्पादकता को नष्ट कर रही थी, है ना। नील की जो खेती है भूमि की उत्पादकता को नष्ट कर रही थी, जो किसानों के विरोध का मुख्य कारण था। गांधी जी ने किसानों के हितों का प्रतिनिधित्व करना चुना और चंपारण आंदोलन की शुरुआत की। ये जो है अप्रैल 1917 में उत्तरी बिहार के तत्कालीन अविभाजित चंपारण जिले में किया गया था। ये आप ध्यान रखिएगा, पूरी डिटेल यहाँ पर आपको मिल चुकी है। अगला क्वेश्चन है, मुद्रा की आपूर्ति की साधारण माप क्या है? तो ये एम होती है, इस तरह से ही आपको ऑप्शन मिला होगा। देखिए मुद्रा आपूर्ति आमतौर पर एम पैमाने के माध्यम से होती है। मुद्रा आपूर्ति को संकीर्ण से व्यापक पैमाने पर मापा और वर्गीकृत किया जाता है। मुद्रा आपूर्ति आमतौर पर एम पैमाने के माध्यम से होती है, जहां एम जीरो में सबसे संकीर्ण रूप शामिल होते हैं और एम फोर में व्यापक रूप शामिल होते हैं, जैसे कि M zero, M two, M one, M two, M three और एम फोर। तो ये अब ध्यान रखिएगा, ये बेसिकली किसकी माप होती है? मुद्रा आपूर्ति की साधारण माप ये है। अगला क्वेश्चन है, टेनिस बॉल से संबंधित प्रश्न आपसे पूछा गया था। अब गाइस देखिए यहाँ पर 20 क्वेश्चन हमें मिल चुके हैं, इसके अलावा 21 और 22 क्वेश्चंस भी है और आपको पता ही है 23 क्वेश्चंस भी है यहाँ पर। तो इसमें कुछ इस तरह से है कि ये जो टॉपिक बताए, हो सकता एक आध टॉपिक हमें ज़्यादा मिला हो, बट हमने उसको कैंसिल ना करके आपको यहाँ पर सोल्यूशन उसका दे दिया है। ये इसीलिए दिया है ताकि आपको ये जो चीज़ें हैं अगर आप देख लेंगे तो हो सकता है यही आपका नेक्स्ट शिफ्ट में फंस जाए, है ना। तो इस तरह से हमने ये डाला है, तो आप देख लीजिएगा, आपको इनमें से ही बेसिकली क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। अब टेनिस बॉल से संबंधित क्वेश्चन था, इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन के अनुसार एक सामान्य टेनिस बॉल का वजन 6.54 यानी कि चौवन और से 6.86 सेंटीमीटर व्यास के साथ छप्पन से उनसठ दशमलव चार ग्राम के बीच होना चाहिए। वे पीले या सफेद रंग के होने चाहिए, हालांकि अधिकांश गेंदें पीले रंग की होती हैं। अगला क्वेश्चन इस तरह से हमें मिला है, संविधान के भाग चार ए में क्या शामिल है? तो सरकार अपने विभिन्न मंत्रालयों के को लोगों के बीच मौलिक कर्तव्यों के बारे में जागरूकता फैलाने का काम सौंपने की योजना बना रही है। इसका संबंध हो जाएगा संविधान के भाग चार ए से। मौलिक कर्तव्यों का जो विचार है ये रूस से संविधान से प्रेरित है और इन्हें बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर संविधान के भाग चार ए में शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन है मेंडलीव की आवर्त सारणी से रिलेटेड। इस तरह का बता रहे थे कि मेंडलीव की आवर्त सारणी से क्वेश्चंस बनाए हैं। तो आवर्त सारणी के प्रारंभिक निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण योगदानकर्ताओं में से एक रूसी वैज्ञानिक दिमित्री इवानोविच मेंडलीव ये थे। अठारह में न्यूलैंड्स ऑक्टेव ऑक्टेव नियम की अस्वीकृति के बाद मेंडलीव आवर्त सारणी पेश की गई थी और मेंडलीव के आवर्त चार्ट में तत्वों को उनके मूल गुण, परमाणु द्रव्यमान और रासायनिक विशेषताओं के अनुसार व्यवस्थित किया गया था। अगला क्वेश्चन कुछ इस तरीके से हमें मिला था कि मौर्यकाल से कलिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस बना था, ये एग्जैक्ट नहीं मिल पाया था। हमने यहाँ पर जितनी डिटेल हो पाई वो हमने कवर करवाने की कोशिश करी है। देखिए अशोक जो था मौर्य, अशोक जो था मौर्य वंश का तीसरा शासक था जिसने दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग पर विजय प्राप्त की थी। कलिंग युद्ध अशोक के जीवन में एक महत्वपूर्ण मोड़ था क्योंकि इससे उन्हें युद्ध और हिंसा की निरर्थक निरर्थकता का एहसास हुआ और उन्होंने बौद्ध धर्म को अपना लिया था। बिंदुसार अशोक के पिता थे। बिंदुसार अशोक के पिता थे। गाइस ये डिटेल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस बनेगा हंड्रेड टेन परसेंट। बिंदुसार कौन थे? अशोक के पिता थे जिन्होंने मौर्य साम्राज्य का विस्तार दक्षिण क्षेत्र और दक्षिण तक किया था। इसके अलावा बृहद्रथ मौर्य वंश का अंतिम शासक था जिसकी हत्या उसके ही सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने कर दी थी। उसके बाद में शुंग जो वंश था इसका यहाँ पर शुरुआत हुई थी मौर्य वंश के बाद में। तो कुछ ये डिटेल है जो कि हमने आपको बताई है और गारंटी के साथ कह सकते हैं हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपके यहीं से आपको आगे देखने को मिलेंगे। गाइज ये हमारी टेस्ट सीरीज है SSC GD की जो कि ओनली आपको नाममात्र की फीस पर दी जा रही है बिल्कुल कम प्राइस में। तो अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं अच्छे से, क्योंकि आपके एग्जाम में आपको बताइए प्रैक्टिस काफी ज्यादा मायने रखती है, तो अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा। आपके अगर टाइम है आपके पास में तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डेमो भी चेकआउट कर लीजिएगा, सारी चीजें आपको वहां पर मिल जाएगी, बिल्कुल न्यूनतम शुल्क में आपको ये मिल जाएगी। एक बार चेकआउट जरूर से कर लीजिएगा। आइए हिंदी को फटाफट हम स्टार्ट करते हैं। हिंदी के क्वेश्चंस अब हम देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन हिंदी का पहला बना है, नस्वर का विलोम क्या होता है? तो नस्वर का जो विलोम है यह शाश्वत, नस्वर का विलोम हो जाएगा शाश्वत। अलादीन का चिराग मुहावरे का अर्थ क्या है? अलादीन का चिराग मुहावरे का अर्थ हो जाएगा कोई ऐसी चीज का हाथ लगना जिससे आपकी सभी मनोकामना पूर्ण हो जाए, तो अलादीन का चिराग इसको बोलते हैं। वाक्य शुद्ध से क्वेश्चन आपका बेसिकली बना है। मुहावरे आपका पूछा गया, जैसे कि हमें हो सकता है एक आध मुहावरा और आपका बना हो। इसके अलावा प्रत्यय से क्वेश्चन बनाए, सार्थक शब्द से आपका क्वेश्चन बना है, विलोम शब्द आपका पूछा गया जो कि आगे हम आपको बताएंगे। रिक्त स्थान से दो क्वेश्चन बने हैं, पर्यायवाची शब्द भी पूछे गए, आगे हम कवर करेंगे। राजा का विलोम आपसे पूछा है, देखिए राजा का विलोम होता है रंक, ये आपसे बना है। पर्वत का पर्यायवाची आपसे पूछा है, तो पर्वत का जो पर्यायवाची है इसमें सेल, नग, भूधर, पहाड़, अंचल, महीधर, गिरी, भूमिधर, तुंग, तुंग आद्री, है ना। तो ये सभी जो है पर्वत के पर्यायवाची है, इनमें से ही आपको एक आध जो है ये मिला होगा। स्थिर का पर्यायवाची आपसे पूछा है, स्थिर का स्थिर, सुरक्षित, मजबूत, ये जो है स्थिर का पर्यायवाची शब्द होते हैं। विद्यार्थी का संधि विच्छेद आपसे पूछा गया कि विद्यार्थी का संधि विच्छेद क्या होता है, विद्याधन अर्थी, ये विद्यार्थी का संधि विच्छेद है। तो इस तरह के हिंदी में क्वेश्चंस बने थे, सारे टॉपिक हमने आपको बता दिए, इन टॉपिक पर आप अच्छे से प्रैक्टिस कर ले, आपके यही से क्वेश्चंस बन रहे हैं।
बाकी मैथ्स में बात करें गाइस, एस से एक क्वेश्चन आपका बना है, एस आई सी आई से क्वेश्चन आपका बना है, नंबर सिस्टम से आपका क्वेश्चन बना है, डी आई से क्वेश्चन बना है, टू डी थ्री डी से एक क्वेश्चन पूछा गया है, परसेंटेज से एक क्वेश्चन बना है, प्रॉफिट लॉस से एक क्वेश्चन आपका बना है, समय कार्य से एक क्वेश्चन बना है, रेलगाड़ी वाला एक क्वेश्चन बना है, आयु से आपका क्वेश्चन बना है, वर्ग से क्वेश्चन आपका बना है और अनुपात से भी आपका क्वेश्चन बना है। ये जितने भी टॉपिक हमें मिले सारे हमने आपको बता दिए हैं। हो सकता है कुछ और भी टॉपिक आपको बने हो, आपके एग्जाम में आए हो, बट हमें जितना मिला है उतना ही हम आपको बता रहे हैं। अब बात करें रीजनिंग में तो मिरर इमेज से दो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ब्लड रिलेशन से एक क्वेश्चन बना है, आकृति से क्वेश्चंस पूछा गया है, कोडिंग डिकोडिंग से दो से तीन क्वेश्चन बने हैं, सीरीज से क्वेश्चन बना है, सिटिंग अरेंजमेंट से तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं, पजल से क्वेश्चन बना है, पेपर कटिंग से एक क्वेश्चन बना है, दिशा निर्देशन से क्वेश्चन बना है, पांच से एक क्वेश्चन बना है, अल्फाबेट से क्वेश्चन आपका बना है और कथन निष्कर्ष से एक क्वेश्चन बना है। तो ये हमने आपको रीजनिंग का भी कवर करवा दिया है। इतने क्वेश्चंस तो आपके बने ही हैं, हो सकता है कुछ और टॉपिक भी आपके बने हो जो हमें नहीं मिल पाए हैं, क्योंकि आपको बताइए मेमोरी बेस्ड चीजें ये सारी की सारी, जिनको जितना याद रहता है उतना वो बता पाते हैं, बट हो सकता है कुछ और भी पूछा गया हो, है ना। तो आप कमेंट में कमेंट करके बताएं जिन लोगों ने एग्जाम दिया था कि और क्या क्या चीजें आपकी पूछी गई, कौन कौन से टॉपिक से आपको और क्वेश्चंस बने हैं और इन क्वेश्चनों में क्या क्या करेक्शन होता है उसका भी आप कमेंट में कमेंट करके बता दीजिएगा। गाइस ये टेस्ट सीरीज अगर आप लेना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में लिंक एक बार जरूर से डेमो चेकआउट कर लीजिएगा। काफी नॉमिनल फीस पर आपको दी जा रही है, बिल्कुल कम प्राइस में, और स्पेशल डिस्काउंट के थ्रू आपको कम प्राइस कर दी गई है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा एग्जाम से पहले। सारे क्वेश्चंस इसी पैटर्न पर बेसिकली आ रहे हैं जो कि हमने आपको प्रोवाइड किए हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो की पीडीएफ आपको मिल जाए तो आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। साथ ही टेलीग्राम चैनल और ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा, क्योंकि आने वाले दिनों में जो भी आपके शिफ्ट वाइज एनालिसिस रहेंगे वो इसी चैनल पर आपको मिलेंगे। पीडीएफ कहां पर मिलेगी, टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें ताकि हमें सपोर्ट मिले, मोटिवेशन मिले आपके लिए और अच्छे से अच्छे वीडियोस और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आते रहें। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।